Guys, what's up? This is Mrityunjay Pandya and guys आज का वीडियो थोड़ा क्रूशियल है। I don't know इस वीडियो के बाद आप लोगों के ऊपर, आपकी फैमिलीज के ऊपर, हेटर्स के ऊपर, गवर्नमेंट के ऊपर, कोई गवर्नमेंट ऑफिशियल के ऊपर क्या असर पड़ेगा, but I have to do this because मैं एक एडुकेटर हूँ, मैं एक टीचर हूँ और मेरे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर कोई चीज़ है तो वो है बच्चे और उनका एजुकेशन, उनका career, but not on the verge of their lives. आपकी ज़िंदगी को रिस्क में डालकर अगर आपको मैं डॉक्टर या इंजीनियर बनने की सलाह दे दूं तो मुझसे ज़्यादा एक लालची इंसान कोई नहीं होगा। तो गाइस आज के वीडियो में मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करने आया हूं। रिक्वेस्ट ये है कि अभी-अभी सुप्रीम कोर्ट में एक पाँच मिनट, सिर्फ पाँच मिनट उन पेरेंट्स की जिन्होंने अर्जी लगाई थी कि आप NEET और JEE एग्जाम को कैंसिल करो, पाँच मिनट में एक वर्डिक्ट दे दिया दैट हम कैंसिल नहीं करेंगे। एक से छः सितंबर के बीच में JEE होगा और उसके बाद NEET दे, NEET होगी, that is near around thirty, thirteenth of September. Now guys, इस एग्जाम को कराना क्यों पोस्टपोन होना चाहिए? What I personally feel कि यार ये एग्जाम पोस्टपोन होनी चाहिए। उसके पीछे सबसे पहला और सबसे मेरे, मेजर रीज़न ये है कि जो आपके सुप्रीम कोर्ट के जो जज थे अरुण मिश्रा, उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू ये बताया, आप पर्सनली किसी लोगों से क्यों नहीं मिले, आपने सोशल डिस्टेंसिंग मेंशन करी, आपने सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन किया और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में आपने आपका वर्डिक्ट सुना दिया। आप किसी से पर्सनली क्यों नहीं मिल रहे हो, आप मास गैदरिंग में क्यों नहीं आके पेरेंट्स के बीच में बोल रहे हो? यानी आपकी लाइफ ठीक है लेकिन बच्चों की लाइफ को आप रिस्क में डाल सकते हो। JEE एक ऐसा एग्जाम है जहां पर ग्यारह साढ़े ग्यारह लाख से ज्यादा बच्चे एग्जाम देंगे और नियर अराउंड इतने ही बच्चे NEET की एग्जाम देंगे। मतलब आप एक बार में लगभग पंद्रह दिन के अंदर अंदर तकरीबन तकरीबन बीस से पच्चीस लाख बच्चों की लाइफ को आप लोग रिस्क में डाल रहे हो। आप लोग कहते हो कि ओके हम पूरी एसओपीज फॉलो करेंगे, हम पूरी सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करेंगे, हम सैनिटाइजर्स देंगे, एक्स वाई जेड, लेकिन आप लोग एक बार सारे बच्चे और पेरेंट्स गूगल करके देखें लेटेस्ट न्यूज़, जहां पर कर्नाटका और केरला में इन्होंने स्टेट बोर्ड्स लेवल पर जो एग्जाम ली थी वहां पर क्या बुरी हालत थी। वहां पर सब लोगों ने मास्क जरूर पहन रखे थे लेकिन सोशल डिस्टेंसिंग दो मीटर नहीं, दो मीटर के अंदर बीस लोग खड़े हुए थे।
तो सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियाँ कैसे उड़ती है हम सब लोग जानते हैं। आप लोगों के स्टेट में आप जहां पर रहते हो, अगर आप लोगों के जहां पर आप हो, लॉकडाउन खुलने के बाद अगर एक दिन मार्केट खुला हो तो आप जानते हो कि उस मार्केट में कितनी भीड़ निकली थी। भेड़ बकरी की तरह लोग निकल आते हैं और 28 लाख लोग जब एग्जाम देने बच्चे निकलेंगे, या चलो 20 लाख बच्चे जब एग्जाम देने निकलेंगे, उनके साथ में उनके एक पेरेंट तो आएगा, तो ये नंबर बढ़ के हो गया 40 लाख। और चलो आप कहते हो कि कोरोना एक महामारी है जो ज़्यादा असर नहीं कर रही है, लेकिन आप जानते हैं इंडिया थर्ड वर्स्ट कंट्री है जहां पर कोरोना के केसेस सबसे ज़्यादा हैं। रोज़ लगभग 50 से साठ हज़ार केसेस निकल रहे हैं, डेथ लगभग पचपन हज़ार से ज़्यादा आई थिंक हो चुकी है। एंड गाइस ऐसी कंडीशन में हम लोग कह सकते हैं कि बच्चों का इम्यूनिटी सिस्टम बहुत स्ट्रांग होता है, बच्चों पर कोई असर नहीं पड़ेगा। लेकिन वो बच्चे जब एग्जाम देकर लौटेंगे तो चलिए उन पर सिम्टम्स नहीं काम कर रहे हैं, लेकिन जो उनके घर होंगे वहाँ पर वो अपने पेरेंट्स से, अपने दादी दादा से तो मिलेंगे, उनके ऊपर क्या असर होगा। और ये एक बॉम्ब की तरह करियर बन जाएंगे जो कोरोना केस या कोरोना वायरस को लेके अपने घर जाएंगे और अपने घर में फैलाएंगे। और उनके घर के लोग, क्योंकि अब लॉकडाउन तो रहा नहीं है, कहीं ना कहीं तो बाहर निकल रहे होंगे, गॉड नोज वो कितने के कांटेक्ट में आ रहे हैं। तो ये जो आपका डिसीजन है, आई डोंट फील कि ये अच्छा है। हाँ, आपका सोचना ये ठीक हो सकता है कि आप ये चाहते हो कि जो एग्जाम है वो होनी चाहिए, हम लोग बच्चों का एक साल नहीं वेस्ट कर सकते, लेकिन आप थोड़ा सा इस चीज़ को ये सोचिए कि क्या इतने सारे बच्चों की लाइफ को रिस्क में डालना ठीक है, उनके पेरेंट्स की लाइफ को रिस्क में डालना ठीक है, जहां पर एक और हमारे इंडिया का आसाम, बिहार और जो अपना पूरा ईस्टर्न एरिया है जो अभी फ्लड्स की मार सहर कर, सहन, सहन कर रहा है। देन उसके अलावा ट्रेन्स नहीं प्रॉपरली वर्क कर रही है, आप लोगों ने बसेस की जो सुविधाएं वो बंद कर रखी है। क्या हर इंसान फ्लाइट अफोर्ड कर पाएगा? क्या आप हर स्टेट में, हर सिटी में, हर एरिया में क्या आप सेंटर्स बना पाएंगे? नहीं। तो कैसे आएगा एक बच्चा आपके सेंटर तक, कैसे वो देगा एग्जाम? कहीं ना कहीं हम लोगों को इस बारे में सोचना ज़रूर चाहिए, हमें सोचना पड़ेगा। एंड गाइस मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अब सुप्रीम कोर्ट ने तो अपनी जो वर्डिक्ट थी वो सुना दी, अब आप और मैं उसमें कुछ नहीं कर सकते। या तो आप लोग एक से छः तारीख के बीच में एग्जाम देने जाइए, NEET देने जाइए, या अब सिर्फ सब कुछ गवर्नमेंट के हाथ में है, तो क्यों ना हम सभी लोग Instagram, Facebook, ट्विटर, हर सोशल मीडिया हैंडल पे हम इस चीज़ को हमारी गवर्नमेंट तक, हमारे प्राइम मिनिस्टर तक पहुंचाएं कि आप एक बार इस चीज़ पर वापस सोचें, एक बार वापस विचार करें कि क्या एक ऐसा बच्चा जो अपनी लाइफ रिस्क में नहीं डालना चाहेगा उसका पेरेंट उसे मना कर देगा कि तू एक साल तेरा वेस्ट कर ले, लेकिन भाड़ में जाने दे, इस एग्जाम को मत देने जा। क्या इन, इंडिया का हर इंसान ऐसा बोल सकता है? क्योंकि मैं जिस एरिया में रहता हूं, मैं अपने कई स्टूडेंट्स को जानता हूं जिसमें से एक बच्चे के पेरेंट्स ने अपने खेत को गिरवी रखकर 2 लाख रुपए ब्याज पर उठाकर एक इंस्टीट्यूट की फीस भरी थी। क्या वो बच्ची के माँ-बाप उसे कहेंगे कि तू एग्जाम मत देने जा? उस बच्ची का खेत, उस बच्ची की प्रॉपर्टी दांव पर लगी है इस एग्जाम के ऊपर, तो क्या वो बच्ची अपनी लाइफ को प्रीशियस मानेगी? नहीं, उसके लिए वो एग्जाम प्रीशियस होगा। और अगर गॉड, भगवान इस बात को सच ना करे, लेकिन अगर कुछ हो गया तो क्या उस बच्ची के ड्रीम्स, क्या उस बच्ची के फैमिली अब इस चीज़ के ट्रीटमेंट को अफोर्ड कर पाएगी? तो आपका सोचना एक बड़े लेवल पर ठीक था, लेकिन आप खुद वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर रहे हो और आप वर्डिक्ट सुना रहे हो, लेकिन आप बाद में कहते हो कि 28 लाख बच्चे एक जगह इकट्ठे हो जाएं और काम करें। तो this is not correct. I as a teacher I strictly I strictly condemn your decision, I don't like your decision. And अब पेरेंट्स और स्टूडेंट्स आप लोगों के हाथ में हो, बना दो ट्विटर पे ट्रेंड, बना दो Instagram पे ट्रेंड, यूट्यूब पर मैंने वीडियो डाल दिया है। मैं एक छोटा सा यूट्यूबर हूँ, मेरे पास में ज़्यादा स्टूडेंट्स नहीं है, लेकिन आप लोग इस चीज़ को फैला सकते हो और गवर्नमेंट तक अपनी बात पहुंचा सकते हो। अभी भी हमारे पास में टाइम है, हम लोग चाहें तो इसको एक महीना डेढ़ महीना और पोस्टपोन कर सकते हैं, क्योंकि लाइफ से ज़्यादा बड़ी कोई चीज़ नहीं है। तो अगर किसी भी तरीके से मेरी बात किसी को भी ख़राब लगती है तो I am really very sorry. कोई पर्सनल एजेंडा नहीं है किसी को बुरा बोलने का, बस ये है कि स्टूडेंट्स की लाइफ, स्टूडेंट्स के परिवार की लाइफ, उनके फाइनेंशियल स्टेटस, उनका आना जाना, बहुत सारी चीज़ों पर सोच विचार कर लेना चाहिए, उसके बाद कोई चीज़ करनी चाहिए। पर्सनली ये मेरे ओपिनियंस थे, अगर किसी को बुरा लगता है तो मैं हाथ जोड़ के आप लोगों से माफ़ी मांगता हूँ, लेकिन अगर आपको मेरी बात सही लगती है तो एक बार गवर्नमेंट तक बात पहुंचानी चाहिए। ये मेरा तरीका है प्राइम मिनिस्टर एंड इस गवर्नमेंट तक मेरी बात पहुंचाने का, कि आप लोगों को एक बार और विचार करना चाहिए। और बाकी सारे parents and teachers and students से भी रिक्वेस्ट है कि आप लोगों को अगर मेरी बात ठीक लगती है तो आप लोग भी गवर्नमेंट तक इस बात को ज़रूर पहुंचाएं। That's all for this video. जय हिंद।